नमस्कार दोस्तों आपको बहुत बहुत स्वागत है है हमारी यूटुब चैनल टेखनिकल इंट्रेक्ट में आज किस बूर्ण दोस्तों लोग बात करने वाले Samsung Galaxy A30 में जो अल्वेज ओन डिस्प्ले होता है उसको कैसे आफ करें तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना होगा अपने वाले स्क्रीन पर जैसा को डिस्प्ले पर दिख रहा होगा आपको पहले स्क्रॉल डाउन करना है और सेटिंग में कुछ इस प्रकार जाना होगा आपको फिर या आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके आप यहाँ से भी Always On Display पर क्लिक करके Off कर सकते हो या आप यहाँ पर सेटिंग में कर जाते हो तो आप यहाँ पर डाएरेक्ट लिफ टैब करके भी सेटिंग में जा सकते हो कुछ इस प्रकाल की सेटिंग यहां पर लॉक स्क्रीन में आपको यह option मिलता है यह तो आप अगर लॉक स्क्रीन नहीं खोच पा रहे हो तो स्क्रॉल डाउन करोगे या अप करोगे यहां पर आपको दिखेगा स्क्रीन लॉक टाइप और लिखा हुआ है कि इस प्रकाल को वाच वहां रहता है और यहां पर आप सिंप्ली ओफ कर दिजिए और आपका आगे बाला जो डिस्प्ले दिखता है जो टाइप करने पर स्क्रीन के आता है विनो अन किये वो नहीं आएगा उम्मीद आपको वीडियो पसंदा अगर वीडियो पसंदा अगर वीडियो पसंदा इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों का शेयर कीजिए झाल झाल